36 गड़ के धंतरी जीले में 28 जनरी की देर शाम दर्दनाक हाथसा हो गया यहां गंगरेल बांध में एक नाव अचानक से पलट गई इस हाथसे में दो बच्चों की डूबने से मोथ हो गई है जिबकि एक बच्ची लापता है वही घटना के बाद मोके पर पहुँची SDRF की टीम ने साथ लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया है हाथसे में दो लोग भी घायल हैं जिनका इलाज की अजा रहा है मिली जानकारी के नुसार नरायन पूर से एक परिवार मंगलवार देर शाम करीब चार बजे अलका डोंगरी घूमने आया था यह सभी लोग वहां गंगरेल बांध के पास पहुचे और किनारे बंधी मचुआरों की छोटी नाव खोल ली इस नाव पर परिवार के सभी 12 लोग सावार हो गए और खुद ही चलाते हुए बांध में घूमने लगे बताया जा रहा है कि इसी बीच तेज हवा के साथ लहर आई जिससे नाव का संतूलन बिगड़ गया और नाव पानी में पलट गई बताया जा रहा है कि हाथसे से पहले इन लोगों ने एक टिक टोक वीडियो भी बनाया इस वीडियो के बाद ही सभी हाथसे का शिकार हो गई वीडियो में सभी काफी खुश भी नजर आ रहे हैं इस वीडियो के कुछ देर बाद उनकी नाव पलट गई इस दोरान जो लोग तैर सकते थी वह बाहर निकल आए और बचाने के लिए शोर मचाया गाउं से मच्छुवारे जाल लेकर पहुचे और लोगों को बचाने का परियाश शुरू हुआ जब कई लोगों को बाहर निकाल लिया गया तब तक सुमित्रा नाग सोला वर्षिय और निवेदिका कांगे तीन वर्षिय की मोथ हो चुकी थी जब की दुरगेश्वरी कांगे और निराबाई मंडावी की हालत गंभीर है गायलों को चारामा अस्पताल में भरती करवाया गया है जांसे हालत गंभीर देख अस्पताल रैफर कर दिया गया है वही घटना के बाद पांच वर्षिय लक्ष्मी मंडावी लापता है उसके तलाश में पुलिस देर राथ तक रेस्क्यू ओपरेशन चलाते रही लेकिन तेज हवा होने और बहाव के कारण उसका पता नहीं चल सका JBD Banquets लाए है, Incredible Marriage Palace, Rajgharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties, Rajgharana and Jyoti Garden are JBD Banquets Enterprise हैंने वाद